Aaj hum सीखने वाले हैं kese krte h अपने safari browser के अंदर इंस्टॉल करेंगे अपने एक्सटेंशन को। तो एक्सटेंशंस इंस्टॉल करने के लिए आपको कुछ नहीं करना है, आपको अपना safari browser ओपन करना है। एंड जैसे आप देख पा रहे हैं यहाँ पे जितना भी ये एरिया है वहाँ पे आपको देखने को मिलेगा एक्सटेंशंस। तो एक्सटेंशन इंस्टॉल करने के लिए आपको यहाँ पे चले जाना है, जैसे कि ये वाला जो पैनल है। एंड इस वाले पैनल के जाने के बाद आपको यहाँ पे आ, देख पा रहे हो सफारी लिखा आ रहा है, तो सफारी पे आपको क्लिक करना है, ठीक है। तो सफारी पे क्लिक करने के बाद आपको कुछ इस प्रकार के ऑप्शंस देखने को मिलेंगे जहाँ पे सफारी एक्सटेंशंस लिखा आ रहा है। तो सफारी एक्सटेंशंस पे क्लिक कर लीजिएगा एंड क्लिक करने के बाद आपको कुछ इस प्रकार से यहाँ पे बहुत सारे एक्सटेंशंस देखने को मिल जाएंगे। तो इस वाले में आप जैसे कि देख पा रहे हैं ये है एक्सटेंशंस के लिए बहुत सारे ऐप्स, जिसमें से टॉप पे आ रहा है अपना नोशन वेब क्लिपर, then कुछ एड ब्लॉकर्स वगैरह वगैरह। तो फॉर एग्जांपल हमको यहाँ पे नोशन का ये वाला चाहिए एंड इसको यूज़ करने के लिए आपको कुछ नहीं करना है, सिंपली इस वाले गेट वाले ऑप्शन पे दबा देना है। एंड बहुत सारे यहाँ पे पेड वाले भी मिलते हैं, पेड एंड फ्री। तो आपको जो भी चाहिए अपने रिक्वायरमेंट के हिसाब से आप यहाँ पे इंस्टॉल कर सकते हैं। तो यहाँ पे जैसे कि आप देख पा रहे हैं बहुत सारे यहाँ पे आ रखे हैं एक्सटेंशंस और हम यहाँ पे नोशन को इंस्टॉल करने वाले हैं। तो उसको करने के लिए आपको सिंपली यहाँ पे जो गेट का बटन आ रहा है, तो ये जो नोशन वेब क्लिपर है इसको इंस्टॉल करने के लिए आपको जो गेट का बटन आ रहा है उस पर कर लेना है क्लिक। तो कर लेते हैं गेट के बटन को क्लिक एंड यहाँ पे जैसे कि आप देख पा रहे हैं गेट का बटन के बाद यहाँ पे थोड़ा टाइम लगेगा वो डाउनलोड होने में एंड एक साइन इन रिक्वायर्ड होगा जिससे आप यहाँ पे इसको इंस्टॉल कर पाएंगे। तो एप्पल आईडी एंड पासवर्ड आपको यहाँ पे एंटर करना पड़ेगा एंड उसके बाद ही यहाँ पे वो चीज़ होगी। एंड फ्यूचर यूज़ के लिए वो यहाँ पे टच आईडी के लिए पूछेगा, तो अगर आपको अभी करना है तो आप अभी कर सकते हैं, नहीं तो बात सिंपली आप नॉट नाउ पे भी क्लिक कर सकते हैं, कुछ दिक्कत नहीं है। तो नॉट नाउ एंड यहाँ पे जैसे कि देख पा रहे हो डाउनलोड हो चुका है एंड ओपन का सिंबल आ रहा है यहाँ पे। तो ओपन करना चाहो तो ओपन कर सकते हो या फिर आप वापस जा सकते हो अपने um, यहाँ पे safari browser में। एंड ऊपर जैसे कि देख पा रहे हो new extension available, do you want to turn on the Notion web clip. तो एक्सटेंशन अभी जितने भी है वो सब बंद है, तो इसलिए इसको हमको ऑन करना पड़ेगा टर्न ऑन एक्सटेंशंस पे क्लिक करके। एंड कुछ यहाँ पे है टर्न ऑन एक्सटेंशंस, यहाँ पे क्लिक करने के बाद ऊपर अभी हमको नोशन का एक्सटेंशन देखने को मिल सकता है जो कि सर्च बार के लेफ़्ट साइड पे है, जैसे कि यहाँ पे। तो जैसे कि देख पा रहे हो यहाँ पे आपको एक्सटेंशन देखने को मिल रहा है। अगर आपको एक्स्ट्रा एक्सटेंशंस चाहिए जैसे कि बहुत सारे डिफरेंट डिफरेंट, तो यहाँ पे आप मैनेज एक्सटेंशन पे सर्च कर सकते हो।
हाँ, मतलब क्लिक कर सकते हो। एंड क्लिक करने के बाद आपको यहाँ पे बाकी सारी चीज़ें लिस्ट देखने को मिलेंगी, जैसे कि एक्सटेंशंस के बहुत सारे जो भी आपकी safari browser में एक्सटेंशंस होंगे वो यहाँ पे देखने को मिलेगा इस वाले लिस्ट में। एंड ये चीज़ को आप यहाँ से not only यहाँ से आप चाहे तो ब्राउज़र सेटिंग से भी आप यहाँ पे निकाल सकते हो, जैसे कि अपना ये है सफारी के अंदर सेटिंग्स। एंड यहाँ पे जाने के बाद आपको इस वाले सेक्शन में जाना है जहाँ पे एक्सटेंशंस लिखा आ रहा है। तो यहाँ पे एक्सटेंशंस है एंड यहाँ पे अगेन आप सेम पेज पे आके एक्सटेंशंस को एक्सेस कर सकते हैं। इस वाले पे आपको पूरा का पूरा लिस्ट मिल जाएगा। एंड आप चाहे तो अपने स्टफ जो भी एक्सटेंशन है उसको अनइंस्टॉल भी कर सकते हैं यहाँ पे क्लिक करके, और मोर एक्सटेंशन के लिए नीचे आप यहाँ पे आ सकते हैं एंड यहाँ पे क्लिक कर सकते हैं। अगेन सेम पेज खुलता है एक्सटेंशंस डाउनलोड करने के लिए एंड यहाँ से आप बहुत सारे एक्सटेंशंस को डाउनलोड कर पाएंगे। तो आशा करता हूँ आपको ये वीडियो समझ आ गई होगी। ऐसी और वीडियो के लिए हमें लाइक शेयर सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। मिलते हैं फिर एक और नए वीडियो में। धन्यवाद।